कर्मचारी स्कंध विकल्प योजना यानी कि ई शॉप क्या होता है, आइए पॉइंट वाइज करके हम लोग इसको समझ लेते हैं। सबसे पहली बात जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि इसका उल्लेख जो है वो कंपनी अधिनियम 2013 की धारा किसके अंतर्गत किया गया है, 237 के अंतर्गत इसका उल्लेख किया गया है। ठीक है, दूसरी चीज़ क्या कि आखिर में ये योजना है क्या, तो इस धारा के अंतर्गत कंपनी क्या करती है, वो अपने कर्मचारियों को, जो उसके कर्मचारी हैं कंपनी के अंतर्गत जो कार्यरत कर्मचारी हैं, उनको ये अवसर प्रदान करती है कि वो कंपनी के अंश यानी कि स्कंध को खरीदकर कंपनी के अंशधारी बन सकते हैं। ठीक है, तो सिंपल भाषा में अगर आप इसे कहें कि यह योजना है क्या, तो कंपनी द्वारा अपने कर्मचारियों को, सभी नहीं, चुनिंदा, अपने चुनिंदा कर्मचारियों को कंपनी के स्कंध यानी कि स्टॉक या फिर आप कह सकते हैं शेयर यानी कि अंश प्रदान करना, ये विकल्प में रहता है, यानी कि ये अवसर रहता है। ये एकदम कंपनी उन कर्मचारियों पे थोप नहीं सकती, ये सिर्फ और सिर्फ ये अवसर प्रदान करती है कि अगर कर्मचारी चाहें तो वो कंपनी के अंश या फिर उसके स्कंध खरीद सकते हैं। ठीक है, ये क्या होती है, ये एक ऐच्छिक योजना होती है, यानी कि इसका कर्मचारियों पे कोई दबाव नहीं रहता है। ये कर्मचारी चाहें तो इस योजना का लाभ उठाकर अंश खरीद सकते हैं और यदि वे चाहें तो इस योजना से इनकार भी कर सकते हैं, यानी कि अंशों को खरीदने से मना भी कर सकते हैं। ठीक है, दूसरी बात ये कि जाहिर सी बात है, जब कंपनी अपने कर्मचारियों को अंशों का निर्गमन कर रही है यानी कि अंश खरीदने के लिए कह रही है, तो उसके लिए क्या होता है कि कंपनी उनको कुछ आरक्षण भी देती है। तो जो आरक्षण होता है वो कितना होता है, पाँच परसेंट से अधिक नहीं होना चाहिए। ठीक है, आरक्षण जो कर्मचारियों को मिलता है वो पाँच परसेंट से अधिक नहीं होना चाहिए। कैसा आरक्षण, तो आरक्षण मतलब होता है कि कम मूल्य। जाहिर सी बात है कि जब हम लोग किसी अपने जान पहचान वाले व्यक्ति को कोई अपनी चीज़ जब बेचते हैं तो उसे हम लोग बाहर के बजाय क्या करते हैं, बाहर की तुलना में कम मूल्य पर उसे बेचते हैं अपने जो अपने व्यक्ति होते हैं उन्हें। तो सेम वही कि कर्मचारी भी कंपनी के अपने व्यक्ति हैं, तो इसलिए बाहर का जो मूल्य है उससे कम मूल्य पर ही क्या किया जाता है, अपने कर्मचारियों को कंपनी स्कंध यानी कि अंश बेचती है। तो वो जो आरक्षण है, वो जो छूट है वो पाँच परसेंट से अधिक नहीं होना चाहिए। अब सबसे मेन बात आती है कि इसका उद्देश्य क्या है, ऐसा क्यों किया जाता है। तो उद्देश्य इसके पीछे आप समझ सकते हैं कि जो कंपनी के कुशल और अनुभवी और कार्यक्षम जो कर्मचारी होते हैं, ठीक है, उनको कंपनी क्या चाहती है कि वो कंपनी में रुके रहें। कर्मचारियों को लंबे समय तक कंपनी में रोकना, क्यों? ताकि जब वो ऐसे कर्मचारी जब कंपनी में काफ़ी लंबे समय तक कार्य रह, कार्यरत रहेंगे तो उससे कंपनी को क्या होगा, फ़ायदा ही होगा। तो इस वजह से कंपनी क्या करती है कि उन्हें अपना अंशधारी बना लेती है। अंशधारी जैसे मान लीजिए कोई कर्मचारी है जो कि बहुत ही ज़्यादा सक्षम है, बहुत ही अनुभवी है, उसको बहुत ज़्यादा ज्ञान है, तो अगर कंपनी उस कर्मचारी को अपना अंशधारी बना लेती है तो उससे क्या होगा कि जब वो अंशधारी बन जाएगा तो वो कंपनी के प्रबंध का जो भी काम होगा उसमें भाग लेने लगेगा। तो जब वो कंपनी के प्रबंध के कार्य में भाग लेने लगेगा तो उससे कंपनी का जो फ्लो है काम करने का वो और अच्छा होगा, उससे कंपनी को और लाभ ही मिलेगा। तो इस वजह से कंपनी क्या करती है कि वो अपने अनुभवी कर्मचारियों को ये सुविधा प्रदान करती है, ये विकल्प प्रदान करती है ताकि वो खरीदें अंश को और अंशधारी बने और उससे कंपनी को आगे क्या हो, भविष्य में लाभ हो। ठीक है, ये इसका उद्देश्य होता है। अब दूसरी बात की ये जो योजना है, विकल्प है, ये किस किस को प्रदान किया जाता है, क्षेत्र या व्यक्ति अगर आप कह लीजिए कि किसे प्रदान किया जाएगा, तो सबसे पहला तो जो होता है वो होता है जो कर्मचारी होते हैं कंपनी के, कंपनी के कर्मचारी। ठीक है, कंपनी अपने कर्मचारियों को कर सकती है। दूसरा किसको, कंपनी के जो निदेशक होते हैं उन्हें, कंपनी के निदेशक और अधिकारी, निदेशक और अधिकारी जो होते हैं वो शेयर होल्डर्स नहीं होते हैं, तो उन्हें भी कंपनी क्या कर सकती है, ये विकल्प, ये योजना दे सकती है। तीसरा जो होता है वो सहायक, अगर कंपनी का कोई सहायक कंपनी है तो उसके कर्मचारी, सहायक कंपनी या सूत्रधारी कंपनी के कर्मचारी। ठीक है, इन तीनों टाइप के कर्मचारियों को क्या कर सकती है कंपनी, अपना इस विकल्प का अवसर दे सकती है। ये चीज़ें हो गई। अब दूसरी चीज़ जो यहाँ पे मेन समझने लायक है ये है कि इस योजना का लाभ केवल उन्हीं कर्मचारियों को मिलता है जिनके पास कोई भी समता अंश नहीं है। ठीक है, कोई भी समता अंश या फिर कोई भी अंश नहीं, यानी कि जो सिर्फ और सिर्फ कर्मचारी हैं वो कंपनी के किसी भी अंश के अधिकारी नहीं है, उन्हें ही सिर्फ और सिर्फ इस योजना का लाभ मिलता है। और दूसरी चीज़ ये कि इस योजना के जो अंतर्गत जो अंश जारी किए जाते हैं उनका जो लेन देन होता है वो एक वर्ष की अवधि के बाद ही होता है, यानी कि जब अंश ये जारी कर दिए गए हैं विकल्प के तौर पे तो उस टाइम तो सिर्फ जारी किए गए, जिस दिन जारी किए गए हैं उस दिन से एक वर्ष की जब अवधि बीतेगी उसके बाद ही उसका जो लेन देन है उसके संबंध में वो स्टार्ट किया जाता है, तुरंत ही स्टार्ट नहीं होता है। ठीक है, तो ये कुछ चीज़ें थी मेनली जो कि हमारी कर्मचारी स्कंध विकल्प योजना यानी कि ईसॉप के संबंध में थी। आई होप कि आप लोग काफ़ी अच्छे से ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी।